Hello everyone, welcome to our YouTube channel. मैं PoojaDhillon. आज हम बात करने वाले हैं आपके बीएड फर्स्ट ईयर के सेकंड पेपर के बारे में, जो कि है कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन, समकालीन भारत तथा शिक्षा। इसके अंदर आपके 4 यूनिट हैं। चारों यूनिट में से आपको एक एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। कोई एनी 5 का ऑप्शन नहीं है। बच्चे अब भी मुझसे यही पूछ रहे हैं, क्या मैम पिछली बार की तरह हमें एनी 5 का ऑप्शन अब की बार भी मिलेगा या नहीं? तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको एनी 5 का कोई ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। आपको अब क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, हम उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाएंगे, जिसके तहत आप अपना तैयारी काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। सो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे और आपकी यूज़फुल लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दूसरों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा, खुद खुद मत पढ़िएगा। और लाइक तो वो बनता ही है अगर आपके लिए यूज़फुल है तो, क्योंकि मेहनत करी जा रही है, कर रहे हैं हम और आपके लिए प्रोवाइड भी कर रहे हैं। Then first unit आपकी है constitution of India and education. तो इसके अंदर जो आपको मेन टॉपिक जो पढ़ने हैं, इम्पोर्टेंट टॉपिक जो पढ़ने हैं, मैं वो बताने वाली हूँ आपको। तो ये है आपका भारतीय संविधान। जो हमारा संविधान है, हमें उसके बारे में इसके अंदर नॉलेज लेनी है, पढ़ना है और ढंग से समझना है। तो आप एक बार अगर इसको मोटा मोटा पढ़ चुके होंगे वैसे तो, क्योंकि कल आपका एग्ज़ाम है और आज मैं थोड़ी लेट हूँ आप लोगों को क्वेश्चन प्रोवाइड करवाने के लिए, because मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी। आपका जो टॉपिक है कौन सा आपको इसके अंदर मेनली पढ़ना है, मीन्स कि जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं आपके आने के लिए, तो हम सिर्फ उन्हीं टॉपिक पे फोकस करेंगे। तो आपका जो मेन टॉपिक है इसके अंदर, वो आपको जो पढ़ना है वो है आपका कॉन्करेंट स्टेटस ऑफ एजुकेशन, जो आपको यहाँ वीडियो में भी दिखाई दे रहा होगा, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ में अपना सिलेबस ओपन करके बैठिएगा। और ये सिर्फ रीअपियर वालों के लिए नहीं है, जो जुलाई में एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके लिए भी ये टॉपिक इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। नेक्स्ट इसके अंदर आपको जो पढ़ना है टॉपिक, वो आपको पढ़ना है directive principle of state policy. ये आपको पढ़ना है अच्छे से, क्योंकि ये क्वेश्चन में पूछा जाता है और पूछा जाएगा। नेक्स्ट है आपका right of education RTE act 2009, ये भी आपका टॉपिक मेन है। इसके अंदर आपको एजुकेशन के फंक्शन राइट पता होने चाहिए बस। क्वेश्चन आपको इसके अंदर मेनली कौन सा पढ़ना है, तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए, ये क्वेश्चन है और ये आया हुआ भी है कई बार, लेकिन इस क्वेश्चन को घुमा घुमा के पूछा जाता है और कैसे घुमाया जाता है वो मैं आपको यहाँ दिखा दूंगी, क्योंकि इसके एक नहीं 4-5 टाइप हैं इस एक अकेले क्वेश्चन के और सब में सेम ही लिखा जाता है, वो सभी मैं आपको यहाँ प्रोवाइड करवाने वाली हूँ। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो आपको इसके अंदर पढ़ना है अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों को अवसरों की समानता के लिए अपनाए गए शैक्षिक साधन एवं प्रयासों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन पूछा जाता है और पूछा जा सकता है इस बार, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन ही आते हैं, ऐसा नहीं है कोई नया क्वेश्चन आपका बनेगा। इसको घुमा दिया जाएगा बट पूछा यही जाएगा। मीन ना लिख के यहाँ पर, मतलब इसको इंग्लिश में देखा जाए तो discuss in brief the educational mean and measurement taken from equality of opportunities and security arrangements in terms of scheduled caste and tribes। तो ये क्वेश्चन आपको घुमा के खाली शेड्यूल्ड कास्ट पे पूछ सकता है, ठीक है। ब्रीफ में आपको पूछ लेगा कि एजुकेशन का मीन बताओ और उसका क्या प्रभाव पड़ता है आपका शेड्यूल कास्ट के ऊपर, तो ऐसे पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। तो ये आपकी थी फर्स्ट यूनिट, जो कि यही है मेन और यही पूछा जाएगा आपका। नेक्स्ट आ जाते हैं हम आपकी सेकंड यूनिट पे, जो है review of education communication and policy in India. इसको कैसे आप देखेंगे तो भारत में शिक्षा आयोगों तथा नीतियों की समीक्षा करनी है इसके अंदर। इसके अंदर मेन टॉपिक्स आपके कौन कौन से रहने वाले हैं, तो वो आपका रहने वाला है। एक तो आपको एक क्वेश्चन मेन आ सकता है कि critical appraisal of recommendations of following communication, मतलब कोई भी आपको कोई भी यहाँ पर जो पॉलिसी है वो आप लिख सकते हैं, ये पूछ सकता है। नहीं तो आपको किसी ना किसी पॉलिसी का नाम दिया जाएगा, उसको आपको डिटेल में लिखना होगा। मेन पॉलिसीज कौन सी हैं जो बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं आपकी, वो है आपका सेकेंडरी एजुकेशन, ठीक है, सेकेंडरी एजुकेशन 1952-53। नेक्स्ट है आपका नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1986, ये भी बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट आपका इसके अंदर अगर देखा जाए तो प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992, इसको प्रोग्राम के अलावा नेशनल एजुकेशन भी बोल दिया जाता है कई बार, नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1992, तो भी आपको यहाँ पे प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 लिखना है, ठीक है। इसके अंदर आपका NCF 2005 भी है, जिसके नीड्स और ऑब्जेक्ट हैं जो कि आपको सेकेंड ईयर में भी पढ़ने को मिलेंगे, इससे नेक्स्ट पेपर जो है उसके अंदर भी पढ़ने को मिलेगा। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका इसके अंदर बनता है। क्वेश्चन किस तरीके से बनेंगे तो वो हम देख लेते हैं कि इस यूनिट के अंदर क्वेश्चन किस टाइप से आपका बनता है। तो पहला तो है आपका जो क्वेश्चन बनता है वो है माध्यमिक शिक्षा आयोग 1952-53 के बारे में एक विस्तृत टिप्पणी कीजिए। इसको घुमा के दे सकता है, वो आपको मैं यहाँ क्वेश्चन प्रोवाइड करवा दूंगी कि किस तरीके से ये क्वेश्चन घूम सकता है। नेक्स्ट आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की विस्तृत व्याख्या कीजिए। और आपसे इसके अंदर आपका राष्ट्रीय पाठ्यक्रम निर्माण 2005 का जो NCF का है वो आपसे पूछा जा सकता है। तो मेन आपको इसके अंदर NCF पढ़ना है, 1952-53 वाली पॉलिसी जो सेकेंडरी एजुकेशन है वो पढ़नी है, और आपको जो पढ़ना है वो आपको पढ़ना है इसके अंदर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986। नेक्स्ट आपकी यूनिट आ जाते हैं हम यूनिट 3 के ऊपर, जो कि है contemporary issue in Indian education, भारतीय शिक्षा के समकालीन मुद्दे। अब भारतीय शिक्षा के अंदर मुद्दे कौन कौन से हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं और क्या आपके इसके अंदर टॉपिक्स बनते हैं। तो एक तो MDM, SSA, RMSA, इनमें से कोई भी एक या तो छोटे क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है, नहीं तो 16 नंबर में ये तीनों आपको दिए जा सकते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर जो क्वेश्चन बनता है आपका वो है वोकेशनलाइजेशन ऑफ एजुकेशन, ठीक है। इसके बाद आपका इसमें मॉडर्नाइजेशन आ गया, वो भी इम्पोर्टेंट है आपका। डिस्टेंस एजुकेशन सिस्टम, ये भी आपका पूछा जा सकता है इस बार, क्योंकि क्वेश्चन इसके अंदर गिने चुने हैं और गिने चुने ही बनते हैं और वो आपको अच्छे से आने चाहिए। ग्लोबलाइजेशन इसमें भी है और आपकी फोर्थ यूनिट में भी है, तो आपको दोनों जगह इसको पढ़ना होगा। इसके अंदर क्वेश्चन आपका क्या बनेगा, तो क्वेश्चन बनेगा what is globalisation, ठीक है, यानी वैश्वीकरण क्या होता है आपका, वैश्वीकरण के लाभ हानि क्या होते हैं, ये आपसे पूछा जा सकता है इसके अंदर। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन जो बनता है वो है आपका शिक्षा के व्यवसायीकरण से आप क्या समझते हैं, मतलब जो ये आजकल व्यापार बन गया है शिक्षा, इससे आप क्या समझते हैं। इसकी आवश्यकता तथा महत्व का पर प्रकाश डालिए। विभिन्न आयोगों में माध्यमिक शिक्षा के व्यवसायीकरण के लिए क्या सुझाव दिए हैं, मतलब अलग अलग लोगों ने अलग अलग फील्ड में क्या इसका सुझाव दिया गया है वो। नेक्स्ट आपका जो इसके अंदर है भाषाओं और त्रिभाषा की माध्यमिक शिक्षा में क्या व्यवस्था की गई है।
नेक्स्ट आपका है मुक्त विश्वविद्यालय का क्या अर्थ है, यानी आपका जो ओपन यूनिवर्सिटी है वो भी पूछा जा सकता है, या फिर सिर्फ विश्वविद्यालय से आप क्या समझते हैं, यानी यूनिवर्सिटी से आप क्या समझते हैं, ये भी क्वेश्चन इसके अंदर मेन है और बनता है जो पूछा जा सकता है। ये तो हो गई आपकी थर्ड यूनिट कंप्लीट। नेक्स्ट आपकी जो यूनिट बनती है वो है आपकी emerging concern of Indian society and education, यानी कि भारतीय समाज के उभरते हुए सरोकार और शिक्षा। इसके अंदर आपका जो मेन टॉपिक बनता है वो है कल्चर। पहले तो आपको पता होना चाहिए कल्चर एंड एजुकेशन क्या है, क्या डिफरेंस है इनमें, क्या समानताएं हैं इसमें, ये आपको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहला टॉपिक इसके अंदर कल्चर एंड एजुकेशन ही बनता है। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन 101% आपका आने वाला है कल के पेपर में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपका इसके अंदर बनेगा वो बनता है एजुकेशन फॉर टेक्नोलॉजी एम्पावरमेंट का, कि टेक्नोलॉजी एम्पावरमेंट से क्या आपकी एजुकेशन जो है कैसे प्रभावित होती है और ये सब। फिर है आपका new economic reform and their impact of education, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है reservation as an elementary policy, ये भी आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक है। यानी आपके इसके अंदर 3 से 4 टॉपिक इम्पोर्टेंट है जो आपको पढ़ने होंगे। तो कल्चर एजुकेशन आपको 101% पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपका जो आपको मेन पता होना चाहिए वो है new economic reforms and their impact of education, क्या उनके प्रभाव पड़ते हैं एजुकेशन पे। तो ये आपकी फोर्थ यूनिट है। इसके अंदर क्वेश्चन किस टाइप का आपका बनता है फोर्थ यूनिट में वो मैं एक बार आपको बता देती हूँ। बाकी इस पूरी बुक में और कुछ नहीं है इससे ज़्यादा। अगर इतना आप पढ़ लेते हैं तो आप इजीली अपना जो क्वेश्चन पेपर है वो कन्वर्ट कर सकते हैं इजीली। तो पहला तो हो गया तकनीकी सशक्तिकरण में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए, ठीक। नेक्स्ट आपका जो इसके अंदर क्वेश्चन बनता है वो है आपका आधुनिक शिक्षा तथा आधुनिकीकरण में क्या संबंध है, आधुनिकीकरण लाने में अध्यापक क्या योगदान दे सकता है अपना, मतलब आधुनिकीकरण जो आ रहा है उसके अंदर जो टीचर है वो अपनी कैसे भूमिका निभा सकता है। तो यही क्वेश्चन बनते हैं आपके जो समकालीन भारत तथा शिक्षा इस बुक के अंदर। और इससे अगर आप इतना पढ़ लेते हैं, अभी भी अगर आप रिवाइज कर लेते हैं तो सब कुछ ऑलमोस्ट सेम सा है, बहुत इजी है, क्योंकि इसके अंदर आपका ज़्यादातर इतिहास आ गया है एक तरीके से, कैसे एजुकेशन कैसे रिलेट करती है। सिर्फ एक बार रफली पढ़ भी लेंगे तो भी आपकी जो ये पूरी बुक है ये कंप्लीट हो सकती है। I hope कि आपकी तैयारी अच्छी होगी और मैं कोशिश करूँगी कि आपको 2 दिन पहले आपका जो पेपर है वो प्रोवाइड करवा दूँ मैं, जितना हो सके। आज मुझे बीएड सेकेंड का जो थर्ड पेपर है उसका पेपर बनाना है और मैं जल्दी ही आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूँगी। आज में नहीं तो कल सुबह तक आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। I hope कि आप सभी की हेल्प हो रही होंगी इन पेपर से और काफ़ी हद तक पेपर मैच कर रहा है। ये नहीं है कि पेपर बिल्कुल ही मैच नहीं कर रहा है। लगभग जो मेरा फर्स्ट पेपर था बीएड सेकेंड ईयर का वो आपका 100% मैच किया था और जो बीएड फर्स्ट ईयर का है वो भी आप लगा लीजिए 95% मैच किया है पेपर से। So all the very best for your exam and please video को लाइक शेयर और